एक नया और एक्साइटिंग वीडियो दोस्तों आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे मोटर्स controller box. दोस्तों ये वाला जो controller box है दोस्तों DC motor को कंट्रोल करने के लिए, एंड दोस्तों इसमें सभी टाइप का फीचर्स रहता है जिससे कि आप सभी टाइप से DC motor को कंट्रोल कर सकते हो। पहले तो देखिए ये रहा आपका डायरेक्शन कंट्रोल वाला, जहाँ से आप motor का डायरेक्शन बोथ डायरेक्शन पे इसको कंट्रोल कर सकते हो, क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज। ये रहा नॉर्मल ऑन ऑफ वाला स्विच, मतलब इससे motor एक बार प्रेस करेंगे तो ऑन होगा एंड जब नेक्स्ट टाइम प्रेस करेंगे तो ऑफ होगा। ये रहा आपका पुश टाइप स्विच, जितना तक जितना टाइम तक इसको प्रेस करके रखेंगे उतना टाइम तक ही motor बस चालू होगा, ठीक है। ये बोथ स्विच में ही आप डायरेक्शन को आगे पीछे मतलब फॉरवर्ड एंड रिवर्स कंट्रोल कर सकते हो। इसके साथ दोस्तों आता है डीसी इनपुट सॉकेट। इधर पे आप लोग दोस्तों बैटरी से हो या एडाप्टर से डीसी इनपुट दे सकते हो एंड फ्यूज बॉक्स, ठीक है। फ्यूज बॉक्स है, कोई भी टाइप का डेंजरस मतलब शॉर्ट हुआ या कोई भी हुआ तो आपको बचा लेगा फ्यूज़। उसके साथ दोस्तों इधर पे आता है दोस्तों speed controller का नॉब, जो मिनिमम से मैक्सिमम तक आप इसको इजीली स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो एंड एक एलईडी इंडिकेशन। तो चलिए पहले इसको इस्तेमाल करके आप लोगों को दिखा देते हैं। तो अभी देखिए मेरे पास 795 का जो हाई स्पीड वाला DC motor है, नॉन बेरिंग वाला motor, इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अभी, ठीक है। एंड इस साइड पे दोस्तों हम लोग कनेक्ट करेंगे बैटरी। तो मैं इधर पे दोस्तों यूज़ कर रहा हूँ ट्वेंटी फोर वोल्ट का लिथियम आयन बैटरी पैक। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है इस टाइप का battery pack and rechargeable battery होता है दोस्तों। तो ये रहा इसका डिस्चार्ज पोर्ट, तो डिस्चार्ज पोर्ट को मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अभी तो अभी देखिए दोस्तों मैं DPDT वाला जो स्विच है डायरेक्शन कंट्रोल, इसको इस तरह प्रेस करता हूँ एंड ऑन ऑफ वाला स्विच को प्रेस करता हूँ। तो ये देखिए रोटेट हो रहा है एंड इसको हम लोग स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हो, कर सकते हैं। ये देखिए मैक्सिमम स्पीड है दोस्तों, ये ये एकदम मिनिमम स्पीड मतलब जीरो, ठीक है। तो इसका से प्रेस करते हैं, अभी इसको इस तरह प्रेस करेंगे तो ये उल्टा घूमेगा, ठीक है। इसको और एक बार प्रेस करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। अभी देखिए हम लोग पुश स्विच को दबाएंगे, जितना तक दबाएंगे उतना तक ही motor चालू होगा। इसमें भी दोस्तों आपका डायरेक्शन कंट्रोल सेम है एंड मिडिल में ऑफ होता है। मिडिल में कोई भी स्विच आपका काम नहीं करेगा। इसे पे आप इससे भी कर सकते हो ऑन। अभी ये प्रेस करेंगे तो कोई अलग से इफेक्ट नहीं आता, ठीक है। एंड इस साइड पे भी देख लीजिए दोस्तों, इस controller से आप लोग गियर motor को भी इजीली कंट्रोल कर सकते हो। एंड मैंने ये जो Controller Box बनाया है टेन एम्पेयर का, देख लीजिए करंट आपका टेन एम्पेयर रेटेड है। इसको आप सेम प्रोसेस से five ampere and twenty ampere thirty ampere के रेटेड भी बना सकते हो। प्रोसेस पूरा सेम होगा आपका। एंड बस यही नहीं, इससे आपको इससे आप दोस्तों एलईडी लाइट भी कंट्रोल कर सकते हो।
तो दोस्तों अभी हम लोग एलईडी को टेस्ट करेंगे। मैं देखिए इधर पे एडाप्टर को चेंज कर, बैटरी को चेंज करके एडाप्टर लगाया हो, ट्वेल्व वोल्ट फाइव एम्पियर वाला इधर पे एडाप्टर मैंने यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो एलईडी को पहले मैं देखिए दोनों वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम लोगों को थोड़ा डायरेक्शन का थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। हाँ, तो इस डायरेक्शन पे चालू हुआ, ठीक है। ये देखिए ऑफ ऑन, ये देखिए पुश ऑफ। तो चलिए अभी ब्राइटनेस को वैरी करते हैं। ये देखिए, देखा एकदम ब्राइटनेस एकदम कम हो गया है। अब इंक्रीज करते हैं। तो दोस्तों इसको बनाने के लिए देखिए आपको पहले एक ऐसा Plastic बॉक्स चाहिए। इधर पे देखिए मैंने जो यूज़ करा हुआ एक बहुत ही हार्ड Plastic बॉक्स है। एंड इसके ऊपर मैंने देखिए तीन चार तो होल किया इधर पे, इस साइड पे, ये साइड पे मैं वन बाई वन आपको दिखाऊंगा कि कौन से होल कहाँ पे क्या है एंड क्या का लगाना होगा उसमें। और आपको जो जो सामान चाहिए, देखिए इधर पे एक आपको टेन एम्पियर का speed controller चाहिए। अभी दोस्तों ये आपका डिपेंड करता है motor के ऊपर। अगर आप थोड़ा कम पावर का motor controller बनाओगे तो आप लोग इधर पे फाइव एम्पियर का यूज़ कर सकते हो। मैं इधर पे दोस्तों सेवन सेवन फाइव या सेवन नाइन फाइव पे जो यूज़ होता है लाइक दस एम्पियर का speed controller वो वाला यूज़ कर रहा हूँ इधर पे, ठीक है। इससे ज़्यादा पावर आपको चाहिए तो आप बीस एम्पियर का भी speed controller यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सभी प्रोडक्ट का लिंक मैंने दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा। एंड इन सभी का जो फुल कनेक्शन डायग्राम होगा वो भी मैंने दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया हो, तो उधर पे जाके बस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको पूरा डिटेल्स में इसका जो Circuit Diagram है वो मिल जाएगा, ठीक है। पहले तो मैं इधर पे दिखा देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों एक DPDT चाहिए जो मिडिल ऑफ वाला है, ठीक है। इसमें आपका क्या है, motor का जो डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज पे चेंज होगा इस स्विच के मदद से। उसके बाद दोस्तों आपको ये फीमेल सॉकेट चाहिए जिसमें आपको डीसी एडाप्टर हो या बैटरी का कनेक्शन डालेंगे तो थोड़ा इजी होता है फीमेल सॉकेट जब पे लगाऊंगा तो। इसका दोस्तों ये ऑन ऑफ स्विच है, इसके एक बार प्रेस करेंगे तो ऑन हो जाता है, एक बार प्रेस करेंगे तो ऑफ। आप चाहे तो स्क्वायर टाइप का जो स्विच है तो वो भी यूज़ कर सकते हो। उसका दोस्तों ये पुश टाइप का मैंने एक स्विच दिया है जहाँ पे अगर आप बस motor को जितना टाइम तक पुश करेंगे उतने टाइम तक ऑन होगा motor, छोड़ देंगे तो ऑफ हो जाएगा। इस टाइप का कनेक्शन है, मतलब दोस्तों दोनों ही है। पुश में आप जितना टाइम तक ऑन करेंगे motor ऑन रहेगा, छोड़ देंगे तो ऑफ हो जाएगा। एंड इस पर दोस्तों ऑन करेंगे तो ऑन, एंड उसके बाद जब प्रेस करेंगे तो ऑफ हो जाता है, ठीक है। उसका दोस्तों आपका एक फ्यूज़ चाहिए, मेरे से फ्यूज़ लग रहा हो थोड़ा सेफ्टी के लिए। इधर पे दोस्तों आप चाहे तो दस एम्पियर का फ्यूज़ लगा सकते हो, फोर एम्पियर फाइव एम्पियर कोई भी लगा सकते हो फ्यूज़, ठीक है। इसके अंदर ऐसा दोस्तों फ्यूज़ जाता है, ठीक है। एंड उसके बाद आपको चाहिए क्रोकोडाइल क्लिप्स, ठीक है। तो चलिए कहाँ पे कौन सा कौन सा होल के वो आप लोगों को पहले दिखा देते। इधर पे देखिए दोस्तों, इस साइड पे मैं इधर पे लगाऊंगा DPDT का ये जो स्विच आता है, ठीक है। एंड इस साइड पे जाएगा ऑन ऑफ वाला स्विच, इस साइड पे जाएगा पुश टाइप का स्विच। कि मैंने नट बोल्ट के मदद से दोस्तों इधर पे सब लगा दिया है, ठीक है। एंड ये वाला जो आपका DPDT switch इस, इसके दूसरे पे मैं थोड़ा ग्लू गन लगा दूंगा तो ये फिक्स हो जाएगा।
तो उसके बाद दोस्तों speed controller को देखिए, इधर पे ये वाला मैंने होल के speed controller के ये वाला एलईडी लाइट के, ठीक है। इसके अंदर ऐसे speed controller फिट होगा एंड दो नट बोल्ट के सहारे मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा। दोस्तों ये देखिए इधर पे मैंने दोनों होल कर लिया जहाँ पे मैं नट बोल्ट के सहारे speed controller को अटैच कर दूंगा, ठीक है। इधर पे देखिए ये ऐसे एक नट के साथ ऐसे अंदर डाल दूंगा, ठीक है, एंड ऐसे करके फिक्स करूँगा। तो अभी देखिए speed controller को मैंने लगा दिया है। इसके ऊपर दोस्तों आपको ये वाला जो चीज़ है इसको लगाना होता है, ठीक है। इसको लगाने के बाद इसको दोस्तों आपको सॉरी टाइट तो हुआ ही है तो इसकी ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर बस आप ये लगा दीजिए, ठीक है। तो ये आपका रेगुलेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका हम लोग थोड़ा अलग से डिज़ाइन कर देंगे ताकि ये वाला जो एंड पॉइंट है ना ये ऐसे हो जाए, ठीक है। तो आपको इस साइड से इस साइड तक पूरा एंड पॉइंट मिलेगा, ठीक है। अभी दोस्तों इधर पे दोस्तों एलईडी लगाएंगे तो इस साइड पे हम लोग दोस्तों डीसी फीमेल जो सॉकेट है वो लगा देते हैं, ठीक है, ऐसे। एंड इसके पीछे ये वाला जो कनेक्टर है उसको लगाएंगे हम लोग। तो इसके बाजू में लगाएंगे फ्यूज़ बॉक्स, ठीक है। ये देखिए दोस्तों फ्यूज़ का इसको ऐसे इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। एंड जब भी कनेक्ट कीजिएगा देखिएगा ये टर्मिनल ऐसे ऐसे होगा तो आपका कनेक्शन में थोड़ा इजी होता है। इसका भी ऐसे कीजिएगा, ठीक है, ऐसे ऐसे। तो अभी देखिए दोस्तों मैंने फ्यूज़ बॉक्स को भी कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अभी इसका वायरिंग का कनेक्शन कैसे होगा उसके बारे में बात करेंगे। तो अभी दोस्तों पहले हम लोगों ने इस सॉकेट का जो पॉजिटिव टर्मिनल है ना उसके साथ फ्यूज़ बॉक्स का जो टर्मिनल है एक टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया, ठीक है, एक वायर से ऐसे, ठीक है। तो दोस्तों अभी देखिए मैंने डीसी सॉकेट का जो नेगेटिव टर्मिनल है उसको पावर जो speed controller है उसका नेगेटिव से कनेक्ट किया है एंड फ्यूज़ बॉक्स का जो और एक टर्मिनल बचता है मतलब जो एक्चुअली डीसी सॉकेट का पॉजिटिव से आता है उसको मैंने speed controller के पॉजिटिव में ऐसे कनेक्ट कर दिया सिंपल, ठीक है। आप अगर speed controller को उल्टा करेंगे ना तो उसके ऊपर देखना कि सभी कनेक्शन लिखा हुआ रहता है कि पावर प्लस पावर माइनस क्या मतलब आपका बैटरी एडेप्टर से जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव लाइन आता है, motor and motor plus minus मतलब motor का कनेक्शन, ठीक है। तो ये कनेक्शन हुआ। तो आगे एक बाई एक में कनेक्शन सभी दिखा रहा हूँ आप लोगों को। दोस्तों अभी DPDT switch का मैंने कनेक्शन किया है, देखिए इधर पे सिक्स पिन होता है, ठीक है। कोई भी आप रोटेशन ले लो दिक्कत नहीं है। सिक्स पिन में देखिए मैंने इधर पे आ, इसका बैक ये साइड से मैंने एक ब्लैक वायर को ऐसे कनेक्ट किया है एंड इस साइड से एक रेड वायर को ऐसे कनेक्ट किया, मतलब क्रॉस कनेक्शन किया है, ठीक है। एंड इस साइड से एक एक्स्ट्रा वायर निकाला है जो मेरे speed controller पे जाएगा एंड इस साइड से एक एक्स्ट्रा वायर निकाला है जो मेरे speed controller पे जाएगा। ये दोनों वायर। controller क्या करता है कि DC motor का जो पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल होता है वो कनेक्शन को चेंज करके आपका motor का डायरेक्शन को उल्टा कर देता है, ठीक है। अभी देखिए अगर हम, हम लोग पहले DPDT switch को लगाएंगे तो इसका जो कनेक्शन है इसका मतलब एक कनेक्शन पे पॉजिटिव नेगेटिव उल्टा हो जाता है। तब क्या होता है कि मतलब आपका जो speed controller है उसमें A P plus and P minus की जगह पे आपका प्लस माइनस भी जा सकता है, माइनस प्लस भी जा सकता है। अभी उस पर तो speed controller आपका काम नहीं करेगा तो speed controller ख़राब हो सकता है। तो ऑलवेज DPDT जो स्विच है उसको speed controller के नेक्स्ट कनेक्शन पे लगाना चाहिए, ना कि पहले कनेक्शन पे। पहले speed controller होना चाहिए, उसके बाद आपका DPDT switch होना चाहिए, ठीक है। तो DPDT switch का जो दो कनेक्शन होता है वो आपका जाएगा speed controller. तो दो वायर था, इसको मैंने speed controller से कनेक्ट किया है एंड वो सेम कनेक्शन से मैंने दोनों वायर निकाला है जिसको मैंने एलईडी से कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये देखिए ग्रीन एलईडी, उसके साथ एक वन पॉइंट फाइव के का रजिस्टर मैंने ऐड किया है, उसके साथ ये दो वायर, रेड वाला जाता है motor का पॉजिटिव में एंड ब्लैक वाला जाता है motor के नेगेटिव में। स्विच का ये टर्मिनल से मैंने जो ऑन ऑफ स्विच है उसका एक टर्मिनल लगा है एंड उससे पुश स्विच का एक टर्मिनल, ठीक है। बाकी का दोनों टर्मिनल अभी तक मैंने कनेक्ट नहीं किया है। तो और एक टर्मिनल से मैंने ब्लैक कलर का स्विच, ब्लैक कलर का वायर निकाला है जो डायरेक्ट motor पे जाएगा एंड ये on off switch and push switch को, पुश स्विच का जो सेकेंड टर्मिनल आपका ओपन था ना, खुला हुआ था, उसको एक वायर से कनेक्ट किया, उससे एक वायर निकाला। तो ये जो दो वायर हम लोगों को मिला ये अल्टीमेट motor पे जाएगा। को लगा दे, ये देखिए ये वाला जो वायर है ये जाएगा डायरेक्ट motor पे, उसके साथ मैंने क्रोकोडाइल क्लिप को लगा दिया है एंड इसका जो दो ब्लैक वायर का मैंने बोला ना वायर निकाला हुआ है उसको मैंने डायरेक्ट देखिए इसके साथ कनेक्ट कर दिया। अभी दोस्तों इसको सोल्डर करेंगे एंड इसको थोड़ा हीट ट्यूब से सील कर देंगे। लगभग कंप्लीट है। अभी दोस्तों हम लोग फ्यूज़ लगाएंगे इधर पे, ठीक है। तो जैसा आपका करंट रिकमेंडेशन है उसी हिसाब से आप लोग फ्यूज़ इधर पे लगाइएगा, ठीक है। लाइक टेन एम्पेयर के लिए आप लोग टेन एम्पेयर का फ्यूज़ लगा सकते हो। इधर पे दोस्तों स्पीड एम्पेयर speed controller पे भी एक फ्यूज़ ऑलरेडी इनबुल्ट है आपका टेन एम्पेयर का, फिर भी मैं इधर पे लगा रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये दिखा पाऊँ कि फ्यूज़ फ्यूज़ का कनेक्शन कैसा होता है, ठीक है। आ, अगर आप लोग फाइव एम्पेयर का यूज़ कर रहे हो तो फाइव एम्पेयर पे ऑलवेज फ्यूज़ लगेगा, क्योंकि फाइव एम्पेयर का अलग से फ्यूज़ नहीं आता, ठीक है। टेन एंड ट्वेंटी एम्पेयर पे फ्यूज़ आता है तो आप लोग उधर पे ऑमिट कर सकते हो, मगर चाहो तो एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए आप लोग फ्यूज़ इनबुल्ट कर भी सकते हो। ग्लू गन से इसको जंप कर दे, जैसे कि इधर पे देख रहे हो कि DPDT switch को जंप किया है एंड इधर पे आपका एलईडी को, ठीक है। आप लोगों को अगर इसका पूरा कनेक्शन डिटेल्स चाहिए, Circuit Diagram चाहिए तो देखना वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है। तो मैंने उधर पे एक ब्लॉग लिखा है, उसका लिंक दिया है, तो उस पर क्लिक करेंगे तो आपको पूरा डिटेल्स पे कनेक्शन कैसे बनाना है पूरा डिटेल्स में आपको विद इन ब्लॉग में मिल जाएगा सब कुछ। एंड परचेस लिंक भी मैंने दे दिया है दोस्तों। ये controller से मैं तीन टाइप का बनाता हूँ, एक होता है फाइव एम्पेयर, एक टेन एम्पेयर, एक ट्वेंटी एम्पेयर। तो आप जिस हिसाब से लेंगे तो उस हिसाब से आप परचेस कर सकते हो अपने हिसाब से। motor ही नहीं, आपका एलईडी पैनल भी इजीली कंट्रोल हो जाता है एंड उसका ब्राइटनेस भी आप इजीली अप डाउन कर सकते हो। एंड दोस्तों टोटल जितना आपका लोड करंट होगा उस हिसाब से आपको speed controller चूज़ करना है, ना कि बैटरी एएच से। बहुत लोगों को दोस्तों ये थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है कि अगर आपके पास एक थर्टी एच का बैटरी होगा तो आपको थर्टी एच का ही speed controller चाहिए, ऐसा बात नहीं होता दोस्तों। आपका थर्टी एच बैटरी का मतलब ये नहीं कि वो थर्टी एम्पेयर करंट देता है, कभी भी नहीं। करंट तो उससे बहुत ही ज़्यादा देता है। एक थर्टी एच का battery at a time maximum पचास साठ या उससे भी ज़्यादा करंट दे सकता है, मगर आप जहाँ पे इस्तेमाल करेंगे उसका करंट आपको देखना चाहिए। सपोज आप एक 775 का motor को फैन में कंट्रोल करेंगे तो वो हार्डली आपका three to four ampere current लेगा, ठीक है। उसके लिए टेन एम्पेयर का Controller Box इनफ होता है। तो ये थोड़ा आप लोग ध्यान रखें कि बहुत आप लोगों का ये कन्फ्यूजन रहता है, मुझे बहुत सारे आप लोग मैसेज भी करते हैं इसके कारण, ठीक है। बाकी तो दोस्तों बस वीडियो में इतना ही है दोस्तों। आशा करते हैं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। एंड दोस्तों पसंद आया तो दोस्तों लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। बहुत जल्द मिलेगा नया एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा।